दोस्तों, अक्सर महिलाएं ये जानना चाहती हैं कि जल्द से जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए कौन सा अच्छा दिन होता है जब आपको प्रेगनेंसी 100% कंसीव हो जाएगी, आप गर्भधारण कर लेंगी। जिन महिलाओं को गर्भधारण में परेशानी है उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि इससे आपको नॉलेज मिलेगी कि आप जल्द से जल्द प्रेगनेंसी के लिए कौन से दिनों में ट्राई करेंगे। तो I really hope ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभप्रद साबित होगी। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और जो भी फ्रेंड्स नए हैं वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन ऑन कर ले, ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए महिला का फर्टाइल डेज जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिसे फर्टाइल ड्यूरेशन भी कहा जाता है, फर्टाइल विंडो भी कहा जाता है और ओव्यूलेशन ड्यूरेशन भी कहा जाता है। ये अलग-अलग तरीके से इनके नाम होते हैं मेडिकल टर्म्स में, लेकिन मैं बहुत आसान शब्दों में और आपको तरीके से बताऊंगी कि कैसे आपको आपका ओव्यूलेशन ट्रैक करना है। फ्रेंड्स, यदि आपकी इनरेगुलर पीरियड है, रेगुलर पीरियड है, तो अगर एग्जाम्पल के तौर पे हम समझने की कोशिश करेंगे तो एक महिला का जो नॉर्मल पीरियड होता है वो 28 से 30 दिनों का होता है, जो कि हेल्दी पीरियड साइकिल माना जाता है। अगर आपका 28 से 30 दिन का पीरियड साइकिल है तो फिर आपके जो ओव्यूलेशन का टाइम आता है, ओव्यूलेशन वो होता है टाइम जब महिला की जो ओवरी होती है, महिला के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में एक मेन पार्ट होता है जिसको बोलते हैं गर्भाशय। अब यहाँ पे एक होता है गर्भाशय यानी बच्चेदानी, बच्चेदानी के दोनों साइड होते हैं यूट्रस के आसपास ओवरीज जिसको बोलते हैं अंडाशय। हर एक महीने में अल्टरनेट बेसिस पे एक ही ओवरी काम करती है। यहाँ से एक स्वस्थ एग रिलीज होता है और फिलोपियन ट्यूब्स में आ जाता है। जब ये ट्यूब में वेट करता है तो इसकी अवधि केवल 24 घंटे की होती है और आपके जो पार्टनर हैं उन उनसे आए हुए सेल्स यानी स्पर्म की अवधि करीब 3 से 5 दिन की होती है। अगर आपका एग फिलोपियन ट्यूब में 24 घंटे तक है और इसी दौरान स्पर्म अगर मिल जाते हैं तो आपको गर्भधारण हो जाता है। लेकिन ओवुलेशन ट्रैक करना काफ़ी ज़्यादा बहुत मुश्किल होता है अगर इनरेगुलर पीरियड है। इसी वजह से मैं आपको अलग-अलग पीरियड साइकिल के ओवुलेशन कैसे ट्रैक करते हैं वो समझाने की कोशिश कर रही हूँ। अगर 28 से 30 दिन के पीरियड साइकिल है तो आपका ओवुलेशन डे स्टार्ट हो जाएगा 14 डेज से। डे 1 आपका पीरियड जिस दिन स्टार्ट होता है उसको काउंट करें, उसके बाद 14 डेज़ को काउंट कर लें, 14वें दिन से लेकर 16वें दिन तक आपका या फिर 18वें दिन तक या अगले 1 वीक तक आपका फर्टाइल पीरियड स्टार्ट हो जाएगा। इस समय आपको गर्भधारण के लिए ट्राई करना है। जिन महिलाओं की ओवुलेशन साइकिल इनरेगुलर होती है यानी इनरेगुलर पीरियड है, 35 दिन के बाद आती है, 40 दिन के बाद आती है या फिर बहुत समय से पहले यानी 21 दिन से पहले ही स्टार्ट हो जाती है, तो ऐसे माहौल में, ऐसे सिचुएशन में अलग-अलग तरीके से ओवुलेशन रिस्पॉन्ड करता है। ओवुलेशन का जो डेट है वो चेंज होता रहता है।
यदि आपकी पीरियड साइकिल काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट है, 21 डेज़ की है, तो ऐसे में क्या होता है फ्रेंड्स कि जब आपकी पीरियड समाप्त होती है उसके आपके 24 से 48 घंटे बाद से ही ओवुलेशन डेज स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि ऐसे ऐसी महिलाओं के ओवुलेशन समय से पहले स्टार्ट होते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, जिन महिलाओं की काफ़ी लॉन्ग ड्यूरेशन है पीरियड साइकिल की, तो ऐसी महिलाओं में क्या होते हैं कि जो संभावित आपकी पीरियड डेट आने वाली है उसमें से 12 दिन माइनस कर दीजिए और आपकी फर्टाइल डेज को काउंट कर लीजिए, क्योंकि आपको पता नहीं है कि आपकी कब आती है पीरियड। इसी वजह से जो संभावित डेट है इनमें से आपको 14 डेज़ या 12 डेज़ को माइनस कर देना चाहिए और जो वन वीक का ड्यूरेशन है ये आपका फर्टाइल पीरियड होता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा आसान तरीका होता है। अगर आप 100% प्रेगनेंसी नेचुरल तरीके से चाहती हैं, अपनी फर्टाइल ड्यूरेशन या ओवुलेशन कैलकुलेशन करने में परेशानी होती है, तो इस तरीके से आप अपने ओवुलेशन को काउंट करिए, उसी दौरान आप कांटेक्ट में रहें। एक और चीज़ मैं यहाँ पे बता देती हूँ फ्रेंड्स, अगर आपके ओवुलेशन स्टार्ट होने के 12 घंटे पहले भी आपने कांटेक्ट बनाया है तो भी आप प्रेग्नेंट हो जाएंगी। अगर ओवुलेशन स्टार्ट हो गई है उसके 6 से 12 घंटे के दौरान आप कांटेक्ट में रहेंगे तो भी आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लेंगे, क्योंकि इस दौरान जो स्पर्म का टाइम होता है, ड्यूरेशन आपके शरीर में रहने का, वो ज़्यादा होता है। तो आई रियली होप इस तरीके से अपने ओवुलेशन कैलकुलेट करें। और अगर इस विषय में और भी कुछ आपको जानना है तो फ्रिक्वेंटली आप मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद ज़रूर आई होगी। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर ऑन कर दे। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपने ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।